हेलो गाइज, आप लोग का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यूपी स्कॉलरशिप के बारे में ये बताया गया था कि 25 तारीख के बाद में जो है आप सभी लोगों की स्कॉलरशिप आ जाएगी। हम लोगों ने 25 को वेट किया, 26 को वेट किया और आज 27 तारीख चल रही है। लेकिन जो एक अजीब किस्म का जो ड्रामा है वो अब की बार चल रहा है। पिछले सात महीने आठ महीने से फॉर्म भराए जा रहे हैं, दो चरण और तीन चरण बना दिए गए हैं, लेकिन जो छात्र हैं उन लोगों की कोई भी फिक्र यहाँ पर नहीं है। आज सत्ताईस तारीख हो चुकी है और आपको मैं जो अपडेट देने जा रहा हूँ वो अपडेट भी मैं दूंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि अब स्कॉलरशिप लेने के लिए हम लोग को करना क्या होगा। तो आज की जो वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप लोग तो वीडियो देख ही रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। इस वीडियो को आपको अपने दोस्तों तक भी पहुंचाना है, क्योंकि अब ये लड़ाई जो है अब मामूली नहीं होने वाली है। ऐसे में तो यार सभी छात्रों को तो बेवकूफ बनाया जाएगा केवल, ठीक है। तो हम लोग पहले बात कर लेते हैं और चलिए पहले हम एक अपडेट देख लेते हैं। ये यहाँ पर अपडेट आई है, इसको आप देख लीजिए, आज ही के न्यूज़पेपर में है और इसमें यह बताया गया है कि तीन दिन और जो है बैंक बंद रहेंगे। ऐसे में आप सभी लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर अगर बैंक बंद है तो क्या स्कॉलरशिप आएगी या नहीं आएगी, क्या क्या चीजें हो सकती हैं। तो मैं आपको बता दूं कि बैंक बंद होने से स्कॉलरशिप पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो आपका स्कॉलरशिप आ जाएगा। अगर आपका समाज कल्याण विभाग में अगर काम चल रहा है तो बैंक बंद होने से कोई काम नहीं, वो तो आपका आप लोग देख ही रहे हैं, आपके पैसे आ भी जा रहे होंगे, लेन देन तो आप कर सकते हो। बस ये कि बैंक में जाकर आप ना पैसा जमा कर सकते हैं ना पैसा निकाल सकते हैं। बाकी अगर कहीं बाहर से आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है तो पैसा आपके अकाउंट में आ सकता है। अब हम बात करते हैं जो मेन चीज के लिए हमने आज इस वीडियो को बनाया है। आज ये वीडियो बनाने का मेन मतलब यही है, आप सभी लोगों को एकजुट करना, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि अब जो है हक मांगने से नहीं मिलता, उसको छीनना पड़ता है और उसके लिए अब हम लोगों को एक होना पड़ेगा। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि इकतीस तारीख जो है आप लोगों की लास्ट डेट है यूपी स्कॉलरशिप को लेकर के, और अभी जो है उत्तर प्रदेश में चालीस लाख से ज्यादा बच्चे ऐसे हैं जिन लोगों का फॉर्म वगैरह वेरीफाई हो चुका है, लेकिन अभी तक उन लोगों को स्कॉलरशिप नहीं मिली है, एक भी पैसा उन लोगों को स्कॉलरशिप का नहीं मिला है और सिर्फ तीन दिन और बचा है इस महीने में। अगर ये फाइनेंशियल ईयर खत्म हो जाएगा तो उसके बाद में आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलने वाली है। तो अब हम बात करते हैं अपने व्यूअर से, जो हम रिक्वेस्ट करेंगे और अपने लिए नहीं करेंगे, अपने लिए तो मैं करूंगा ही, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि जो आप लोग व्यूअर्स हो वो मेरे ही हैं और अपने ही हैं। आप लोग अपने लिए मेहनत ये करना कि जो भी आपके कॉलेज वाले जो छात्र हैं उन सभी लोगों को अब एकजुट करना है, इस वीडियो को उन तक पहुंचाना है। और हम लोग आज से कल में यानी एक से दो दिन के अंदर हम लोग ट्विटर पर जो है इसकी मांग रखेंगे, आपको हम बता दे रहे हैं। ट्विटर पर कंपेन करेंगे हम लोग, ठीक है। मैं अपने तरीके से, अगर मुझे कोई और भी जो हमारे यूट्यूब साथी हैं उनसे भी मैं बात करूंगा, और भी जो संगठन के जो छात्र हैं या कुछ भी हैं, चाहे बीएड के छात्र हैं चाहे वो डीएलएड के छात्र हैं, किसी भी अगर छात्र मिलते हैं तो उनसे भी मैं बात करूंगा, उनके पास भी रिक्वेस्ट लेकर जाऊंगा आप सभी लोगों के लिए कि जो भी छात्र है उनकी स्कॉलरशिप नहीं आ रही है और अब एक ट्विटर पर एक कंपेन होना चाहिए, कहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी और इकतीस के बाद अगर किसी की नहीं आएगी तो दिक्कत हो जाएगी। अब आप लोग मुझे कमेंट कर कर आप मुझे सलाह दीजिए क्या ये चीज मैं सही कह रहा हूं या नहीं कह रहा हूं। और आप सभी लोगों को पता है कि ट्विटर पर दो लोग, चार लोग, छह लोग, हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार ट्वीट से कुछ नहीं होने वाला है। उसमें जब ट्वीट जाएंगे लाखों में तभी जो है उस वो बात जो है सरकार तक पहुंचेगी, समाज कल्याण अधिकारियों के पास वो आवाज जो है जाकर पहुंचेगी। तो इसलिए आप सभी लोगों को काम करना है। दो, एक telegram group का नीचे मैंने लिंक दिया है, आपको उस telegram group में जुड़ना है ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन वहां से मिल सके। इस चैनल को सब्सक्राइब करना है दूसरा काम, और तीसरा काम आप सभी लोगों को ट्विटर चलाना सीख लेना है, क्योंकि जब हम लोग ट्विटर कैंपेन करेंगे तो बहुत सारे छात्र जो है नीचे कमेंट करेंगे और ये बताएंगे सर मुझे ट्विटर चलाना नहीं आता है। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि आप लोग प्ले स्टोर से जाकर जो है ट्विटर जो ऐप है उनका वो आप डाउनलोड कर लीजिए, और प्लस आपको मैंने नीचे वीडियो भी दे दिया है, ट्विटर चलाना अगर आपको नहीं आता है तो मैंने नीचे एक वीडियो दे दिया है, तो उस ट्विटर कैसे चलाया जाता है आप उसको भी देख सकते हैं। तो ये काम आप लोग जल्द से जल्द अपना कर लीजिए। करना क्या है मैं आपको फिर बता दूं, इस वीडियो को शेयर करना अपने कॉलेज के हर एक छात्रों तक पहुंचाना है ताकि वो लोग एकजुट हो सकें। दूसरा काम करना है इस चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको जो भी नोटिफिकेशन हो वो मिल जाए, कब आपको ट्विटर कैंपेन करना है, क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या अपडेट है, वो सब आपको मिल जाएगी। और तीसरा काम आपको चल करना है कि ट्विटर जो आपका है उसको आप लोग जो है अकाउंट उसका बना लीजिए, ठीक है। ट्विटर को आप डाउनलोड कर लीजिए ऐप के माध्यम, अगर नहीं है तो, और जो चलाना नहीं जानते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, आप जाकर वहां से देख सकते हैं कि हम ट्विटर को कैसे चलाते हैं, ट्वीट कैसे हम कर सकते हैं, ये चीजें मैंने वहां पर बता दिया है। तो ये इंफॉर्मेशन सही है, अगर आपको लगता है कि हाँ ट्विटर कैंपेन करना चाहिए तो आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताएं, तभी हम यहां पर जो है मदद कर सकते हैं। मैं इधर अपने तरीके से काम कर रहा हूं, लोगों को मैं जोड़ने की कोशिश कर रहा हूं, आप लोग अपने साथियों को जोड़ने की कोशिश करिए और इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।